नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam 2005 की धारा टू जे थ्री क्या है। इसका प्रयोग कर हम किसी भी कार्य के प्रमाणित नमूने किस प्रकार ले सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन पर क्लिक कर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर करें, क्योंकि इसकी जानकारी हर भारतीय को अवश्य होनी चाहिए तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग जानेंगे RTI 2005 की धारा टू जे थ्री के बारे में। आज हम लोग सत्यमेव जयते। RTI right to information इसका फुल फॉर्म है। suchna ka adhikar adhiniyam 2005, rti act 2005 की धारा टू जे थ्री क्या है? suchna ka adhikar adhiniyam 2005 की धारा टू जे थ्री के तहत प्रत्येक नागरिक को सरकारी कार्यों में प्रयोग की गई सामग्री का प्रमाणित नमूना लेने का अधिकार है। इस धारा के तहत कोई भी भारतीय किसी भी कार्य में प्रयोग की गई सामग्री का विभाग द्वारा प्रमाणित नमूना ले सकता है। इस धारा का प्रयोग कर प्रमाणित नमूना सीलबंद और विभाग द्वारा प्रमाणित किया गया होना चाहिए। सामग्री का असली नमूना ही होना चाहिए। इसके लिए संबंधित विभाग को suchna ka adhikar adhiniyam 2005 की धारा टू जे थ्री का प्रयोग कर ले सकते हैं। इसके लिए आप rti आवेदन में स्थान, समय एवं तिथि की सूचना भी मांग सकते हैं। इसके लिए भी शुल्क के रूप में दस रुपये का भारतीय postal order, bank cheque, demand draft या भारतीय स्टाम्प या आप कार्यालय विभाग जाकर नकद भी जमा करा सकते हैं। बिहार सरकार ने दस रुपये का शुल्क रखा है। अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग शुल्क रखा गया है। बिहार सरकार ने फ़ोन से भी शुल्क जमा करने की व्यवस्था की है। इसके लिए जानकारी सेवा कॉल सेंटर पटना में phone number one five five three one one है। मैं पुनः इसे दोहरा रहा हूँ, one five five three one one है। इस नंबर पर बी एस एन एल द्वारा डायल कर अपना नाम, पता एवं जो सूचना चाहते हैं उसका विवरण कॉल सेंटर को बताएँ तो आपको उसका स्थान और तिथि की सूचना दी जाएगी। इस प्रकार आप किसी भी कार्य के प्रमाणित नमूना आप सीलबंद लिफाफे में ले सकते हैं और आप उसकी जांच कर सकते हैं। जय हिंद।